Intelligent mathematics classes में आप सभी विद्यार्थियों का एक बार फिर से स्वागत। आज का वीडियो क्लास बारह के बच्चों के लिए Objective Part six. इस वीडियो में Determinant के बीस प्रमुख प्रश्नों का हम चर्चा करेंगे। अगर वीडियो को अंत तक देखा तो Determinant का एक भी Objective नहीं छूटेगा। चलिए तो शुरू करते हैं। इस Determinant का वैल्यू क्या होगा, आपके पास चार ऑप्शन होंगे, फटाफट कैलकुलेट करना है और सही आंसर का तलाश करना है। बच्चों तो याद होगा Determinant को फर्स्ट रो में तोड़ने के लिए रूल है प्लस माइनस प्लस, तो हम इसको आर वन से विस्तार करते हैं। तो प्लस में एक लिखते हैं एंड एक के साथ फर्स्ट रो और फर्स्ट कॉलम को छोड़ते हुए बचता है नौ सत्रह नौ सत्रह और दस बाईस, ठीक है, इसको लिखते हैं। फिर चिन्ह माइनस का होता है यहाँ पे, तो माइनस का चिन्ह देते हैं और एक लिखते हैं और फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को छोड़ते हुए, फर्स्ट रो और सेकंड कॉलम को छोड़ते हुए चार सत्रह चार सत्रह और पाँच बाईस को यहाँ पर लिखते हैं हम लोग, ठीक है। फिर प्लस का चिन्ह देते हैं और सदस्य है पाँच तो पाँच लिखते हैं। फर्स्ट रो को छोड़ते हैं क्योंकि पाँच फर्स्ट रो का सदस्य है और थर्ड कॉलम का सदस्य है, तो बचेगा चार नौ पाँच दस, चार नौ पाँच दस, ठीक है। चलिए अब इसको सरल सरल कर लीजिए, बस तुरंत आंसर आ जाएगा। यहाँ पे एक रहेगा, बाईस में नौ से गुना करिएगा, नौ दूनी अठारह का आठ हासिल एक और नौ दूनी अठारह एक उन्नीस, एक सौ अंठानवे एंड सत्रह में दस से गुना करिएगा तो बड़ा आसान बात है, एक सौ सत्तर माइनस एक लिखिएगा एंड बाईस में चार से गुना करिएगा तो बाईस चौक अट्ठासी होता है बउआ, माइनस का चिन्ह, सत्रह पचे कितना होता है पचासी होता है, प्लस में पाँच लिखते हैं एंड यहाँ दस में चार से गुना करते हैं तो दस चौक चालीस होता है एंड माइनस नौ पचे कितना होता है पैंतालीस। ठीक प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं। एक सौ अंठानवे में एक सौ सत्तर घटेगा, आठ में जीरो घटेगा तो आठ ही रहेगा जाएगा, नौ में से सात घटेगा तो दो बचेगा। चलिए ये तो हो गया माइनस, अब एक गुना अट्ठासी में से पचासी घटेगा तो आपका कितना बचेगा बुआ, अट्ठासी में से पचासी घटेगा तो तीन बचेगा एंड प्लस में पाँच लिखते हैं बुआ, और चालीस में से पैंतालीस घटेगा तब कितना बचेगा, माइनस में पाँच, ठीक है, माइनस में पाँच बचेगा, सॉरी माइनस में पाँच, चालीस में पैंतालीस घटेगा तो माइनस में पाँच बचेगा। आगे आते हैं बच्चों, यहाँ पे अट्ठाईस लिख देता हूँ मैं, आ, एक में तीन से गुना होगा तो तीन, पाँच चौक यहाँ पे आपका हुआ पचा पच्चीस, ठीक है, पचास पच्चीस। अब क्या करोगे, अट्ठाईस अपने जगह पर, माइनस में तीन माइनस में पच्चीस तो हो गया माइनस में अट्ठाईस, फिर अट्ठाईस में अट्ठाईस घटेगा तो जीरो। तो पहला क्वेश्चन का आंसर हुआ प्यारे बच्चों जीरो, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर जीरो। इस तरह से आपने डिटर्मिनेंट को सॉल्व किया तो आंसर आया जीरो। चलिए सेकंड क्वेश्चन को देखेंगे हम लोग अभी। चलिए सेकंड का सॉल्यूशन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में एक दो माइनस एक पाँच चार एक सात छः एक, इसका वैल्यू हम लोगों को निकालना है। चलिए इसको भी फर्स्ट रो से हम लोग निकालते हैं, आर वन से विस्तार कर देते हैं इसको। तो एक लिखते हैं सबसे पहले एंड एक के साथ कौन, फर्स्ट रो को छोड़िए, फर्स्ट कॉलम को छोड़िए, चार एक चार एक एंड छः एक बचेगा। फिर माइनस का चिन्ह देकर दो लिखिएगा and first row and second column को छोड़िए, पाँच एक सात एक पाँच एक सात एक एंड प्लस माइनस प्लस, लेकिन यहाँ माइनस का चिन्ह है तो माइनस ही रह जाएगा। एंड फर्स्ट रो को छोड़िए, थर्ड कॉलम को छोड़िए तो पाँच चार पाँच चार सात छः आपका बच जाएगा। अब इसी को सरल कर देना है। एक अपने जगह पर, चार में एक से गुना होगा तो चार, माइनस छः में एक से गुना होगा तो छः, माइनस में दो अपने जगह पर ये वाला लिख दिए, पाँच में एक से गुना होगा तो पाँच एंड माइनस सात में एक से गुना होगा तो सात, फिर माइनस एक यहाँ लिखते हैं, ये पाँच छः का तीस माइनस सात चौक सात चौक सात चौक कितना अट्ठाईस। अब चार में छः घटेगा तो माइनस में दो हो जाएगा एंड पाँच में से सात घटेगा तो क्या होगा, माइनस में दो होगा एंड माइनस में एक अपने जगह पर, तीस में से अट्ठाईस घटेगा तो प्लस में दो होगा। यहाँ पे आपने लिखा माइनस में दो, माइनस गुना माइनस प्लस, दो दूना का चार एंड माइनस में एक में दो से तो दो, यहाँ पे प्लस में चार रह गया, अब माइनस दो और माइनस दो मिलके माइनस चार, चार में चार घटा जीरो। वाह क्या बात है भाई, इसका भी आंसर जीरो आया, सेकंड का भी आंसर आपका क्या होगा जीरो, सेकंड क्वेश्चन का आंसर भी आएगा जीरो। चलो भाई तीन नंबर सवाल में आप लोग आ जाओ। सवाल नंबर तीन, तीन में क्या कह रहा है, इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू कितना होगा। देखिए गौर से देखिएगा तो दो दो चार, आप ना are to से दो कॉमन ले सकते हैं, are to से दो कॉमन लेने पर, are to मतलब सेकेंड रो, दूसरी पंक्ति, दो दो चार, तो जब इसमें से आप दो कॉमन ले लीजिएगा तो क्या बचेगा, फर्स्ट रो तो सेम टू सेम रहेगा, यानी कि One one one, first one नहीं, वन वन टू है यहाँ पे, यहाँ पे टू लिख दीजिए, ठीक है। सेकेंड वाला रो है दो दो चार, इसमें से दो कॉमन लीजिएगा तो क्या बचेगा, वन वन एंड टू। और नीचे थर्ड वाला रो में तीन पाँच छः है तो आप लिख दीजिए ना तीन पाँच छः। अब गौर से देखिएगा तो आपका आर वन और आपका R two same to same है भाई, आर वन बराबर are to. और जब दो गो रो बराबर हो जाए तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू बिना निकाले जीरो लिखो, तो तीन का आंसर हुआ बाबू जीरो, तीन का आंसर भी होगा जीरो। बहुत मजा आ रहा है, सभी सवाल का आंसर जीरो आते जा रहा है। चलिए सवाल नंबर आप आ जाइए चार में, सवाल नंबर आ जाइए चार में। चार नंबर क्वेश्चन में देखिए एक दो तीन दो चार छः एक एक दो है, तो आप यहाँ भी are to से दो चार छः में से दो तो कॉमन ले ही सकते हैं। तो चौथा सवाल का जवाब देखिए, are to से are to से दो कॉमन लेने पर कॉमन लेने पर क्या बचेगा, यहाँ दो को पहले तो आप दो कॉमन ले लीजिए। अब आर वन में तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक दो तीन ही रहेगा। अब दो चार छः में से दो कॉमन लीजिएगा तो क्या बचेगा, एक दो तीन बचेगा। और नीचे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, एक एक दो ही रहेगा, एक एक दो ही रहेगा। अब आप यहाँ देखिए ये है आर वन और ये है are to, यहाँ भी बउआ आर वन are to बराबर हो गया, तो इसीलिए इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू भी बिना निकाले जीरो। जहाँ दो गो रो बराबर हुआ, दो गो कॉलम बराबर हुआ, तो आंसर हो गया डिटर्मिनेंट का कितना, जीरो। तो इसका भी आंसर हुआ प्यारे बच्चों जीरो। तो लगातार जीरो आ रहा है भाई। पांच नंबर सवाल में आ जाओ आप। अब सवाल नंबर पांच में इस डिटर्मिनेंट को देखो, इसका वैल्यू पूछ रहा है, यहाँ पे जीरो है, यहाँ पे जीरो है। आप देख सकते हैं कि आर थ्री में दो गो जीरो है, आर थ्री में क्या है, दो गो जीरो और एक है छः, प्लस माइनस प्लस। तो आप ना चिन्ह के हिसाब से ये प्लस रहता है, ये माइनस और ये प्लस, तो आप प्लस में छः लिख दीजिए, प्लस में छः लिख दीजिए। उसके बाद क्या कीजिए, छः कहाँ का सदस्य है, तीसरा रो का एंड तीसरा कॉलम का, तो इसको आप हटा दीजिए। अब आपके साथ बचा एक दो जीरो चार, एक दो जीरो चार, इसको सोल्व कर दीजिए। छः अपना जगह पर है, एक में चार से गुना होगा तो चार, माइनस जीरो में दो से गुना होगा तो जीरो, छः चौ कितना होता है बुआ, चौबीस। तो यही हो गया पाँच का आंसर। ये था पाँच का सोल्यूशन, ठीक है, चौबीस आंसर होगा। तो चलिए पाँच का जो आंसर आएगा प्यारे बच्चों वो कितना आएगा, ट्वेंटी फोर, चौबीस, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर अब हम दिखाते हैं आपको सिक्स का सॉल्यूशन, किसका सॉल्यूशन देखेंगे आप लोग? सिक्स का सॉल्यूशन देखेंगे। यहाँ देखिएगा जीरो जीरो पाँच, आपने थर्ड रो को देखो, जिसमें ज़्यादा जीरो है उसी से विस्तार करो। डिटर्मिनेंट के जिस रो में ज़्यादा जीरो हो या जिस कॉलम में ज़्यादा जीरो हो वहाँ से विस्तार करो। तो आप सी वन से भी जा सकते हो, आर थ्री से भी जा सकते हो, आपकी जो मर्जी है वहाँ से जाइए। चलिए तो हम आर थ्री से इसको विस्तार करते हैं। यहाँ भी आर थ्री से, तो चिन्ह है प्लस माइनस एंड प्लस, तो प्लस में आप पाँच लिख दीजिए। अब ये आपका तीसरा वाला रो खत्म और तीसरा वाला कॉलम खत्म, तो बच रहा है कौन? दो तीन दो तीन जीरो चार। अब यहाँ पे क्या करना है, पाँच का पाँच रहेगा भाई, ये चार दूनी का क्या होगा आठ, एंड जीरो में तीन से गुना होगा तो जीरो, इस तरह से आठ में जीरो घटेगा तो आठ ही रहेगा। आप पाँच में आठ से गुना करोगे तो कितना होगा, आठ पचे चालीस, तो छः का आंसर हुआ चालीस। प्यारे बच्चों छः का आंसर हुआ चालीस, चालीस आना चाहिए। अब सवाल नंबर सात में आ जाइए। सवाल नंबर सात का सोल्यूशन आपको मैं दिखाता हूँ। सात, एक्स में एक्स से गुना करोगे तो एक्स स्क्वायर, तिरछा गुना करना है, बीच में माइनस देना है, पचास पच्चीस बराबर जीरो दिया गया है। अब इसको सोल्व कर दीजिए, x square equal to minus पच्चीस उधर जाएगा तो प्लस पच्चीस, एंड स्क्वायर हटता है तो प्लस माइनस रूट लगता है, एंड पच्चीस का वर्गमूल होता है पाँच, तो प्लस माइनस पाँच हो गया इसका आंसर। तो सात का आंसर है बाबू, सात का आंसर है बाबू प्यारे बच्चों प्लस माइनस पाँच, इसी में टिक मारना, ठीक है। चलो अब आठ नंबर सवाल का सॉल्यूशन देखो तुम लोग। आठ नंबर ये रहा तुम्हारा आठ नंबर क्वेश्चन, ठीक है। चलिए इसके फर्स्ट कॉलम में एक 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 दिख रहा होगा, सेकंड कॉलम में ए बी सी दिख रहा होगा, एंड थर्ड कॉलम में B plus C, C plus A and A plus B दिख रहा होगा। प्यारे बच्चों तो आप क्या कर लो, सी टू में आप ना क्या कर लो, सी टू को चेंज कर लो, आप सी टू में सी थ्री को जोड़ दो, ठीक है, फायदा मिलेगा जी। सी टू में तो A plus B plus C, यहाँ B plus C plus A and यहाँ C plus A plus B, यानी हर हाल में A plus B plus C ही आएगा। तो चलिए वन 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 रहा, यहाँ पे आपको A plus B plus C आएगा, यहाँ भी A plus B plus C आएगा एंड यहाँ भी A plus B plus C आएगा। और third column same to same उतार दीजिए, B plus C, C plus A, B plus C, C plus A and A plus B. चलिए अब तो सी टू से आप क्या कॉमन ले सकते हो, A plus B plus C. तो आप जैसे ही A plus B plus C common लोगे तैसे ही आपको इसमें तो ट्रिपल वन है, इसमें भी ट्रिपल वन हो जाएगा। इसको सेम टू सेम उतार दीजिए और दो गो कॉलम सेम हो गया। क्या हुआ, कॉलम एक और कॉलम दो हो गया बराबर, देख लो one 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 one. अब तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू बिना निकाले कितना, जीरो। तो भैया आपका आंसर आठ में भी आएगा जीरो। जीरो का तो आज लाइन लगा हुआ है भाई <laughs> आंसर आएगा जीरो आठ का। चलिए नौ नंबर सवाल में आइए, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है, तिरछा गुना करके घटाइए। दस सते का सत्तर माइनस पैंतीस दूना का सत्तर, और सत्तर में सत्तर घटेगा तो जीरो। क्या बात है भाई, आज लगातार जीरो आ रहा है। अब क्या है, दस में सारणिक क्या है, मतलब what is determinant. इसका जवाब है सारणिक सारणिक वर्ग आव्यूह से संबद्ध, वर्ग आव्यूह से संबद्ध, वर्ग आव्यूह से संबद्ध एक संख्या है। वर्ग आव्यूह से संबद्ध संबद्ध एक संख्या है। डिटर्मिनेंट जो होता है बुआ वर्ग आव्यूह से संबद्ध क्या है, एक संख्या है। अंग्रेजी में बोलेंगे determinant is a number associated to a square matrix. Determinant is a number associated to a square matrix. चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन दिखलाते हैं अभी आपको। हेलो स्टूडेंट्स, ग्यारह नंबर सवाल देखते हैं। One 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 A B C A square B square C square. इसका वैल्यू निकालना थोड़ा सा आ, लंबा काम है बुआ, तो Objective के लिए हम इतना मेहनत नहीं करेंगे, ठीक है। आप याद रखना A minus B into B minus C into C minus A. जब हम शॉर्ट टाइप क्वेश्चन पढ़ाएंगे तो इसका जवाब हम विस्तार पूर्वक बताएंगे। फिलहाल ग्यारह का answer A minus B into B minus C into C minus A, ठीक है। चलो बारह नंबर सवाल में आ जाओ बाबू। यहाँ पे कहता है एक्स टू अठारह एक्स बराबर सिक्स टू अठारह सिक्स, तब एक्स क्या होगा। चलो भाई पहले क्रॉस गुना करो, एक्स में एक्स गुना करोगे तो एक्स स्क्वायर मिलेगा, माइनस का चिन्ह देना जरूरी है। अठारह दूना कितना मिलेगा छत्तीस, बराबर का चिन्ह यहाँ से दे दो। फिर छः में छः से गुना होगा तो छत्तीस, माइनस का चिन्ह, अठारह दूना फिर से छत्तीस, छत्तीस में छत्तीस घट गया तो क्या हो गया जीरो। अब यहाँ एक्स स्क्वायर ये माइनस छत्तीस बराबर के बाद जाएगा तो प्लस छत्तीस एंड स्क्वायर हटेगा तो प्लस माइनस रूट लगेगा। इस तरह से प्लस माइनस छत्तीस का वर्गमूल क्या हुआ छः, तो आपका आंसर हुआ plus minus six. ठीक प्यारे बच्चों, चलिए तेरह नंबर में आ जाइए। तेरह नंबर सवाल है A minus B, B minus C, C minus A, A minus B, C minus A, A minus sorry A minus B, B minus C, C minus A, B minus C, C minus A, A minus B, C minus A, A minus B, B minus A. इसका वैल्यू आपको तेरह का आंसर आएगा जीरो। ठीक है, इसका आंसर जीरो। अब कैसे आएगा जरा मैं आइडिया दे देता हूं, आप लोग काम कर लीजिएगा। तेरह का आइडिया मैं आपको दे देता हूं। देखिए आपको क्या करना है, कॉलम एक को चेंज करना है, कॉलम एक प्लस कॉलम दो प्लस कॉलम तीन, ये करना है। तीनों कॉलम को जोड़ के फर्स्ट कॉलम में लिखिएगा तो आपको फर्स्ट कॉलम में देखिए यहाँ पे ए है प्लस, यहाँ पे ए है माइनस, कट गया जीरो हो गया, b minus b plus cut के जीरो हो गया, c minus c plus cut के जीरो हो गया। यानी आपको कुछ इस तरह से मिलेगा जीरो जीरो जीरो। ये तो उतार दीजिए चुपचाप, इसको भी उतार दीजिए। और किसी भी डिटर्मिनेंट के किसी कॉलम में टोटल अगर सदस्य जीरो है तो फिर उसका वैल्यू गारंटी के साथ जीरो होता है। तो तेरह का आंसर भी आपका जीरो हो गया प्यारे बच्चों। चलो बारह का आंसर हो गया है प्लस माइनस सिक्स एंड ग्यारह का आंसर हो गया है A minus B into B minus C into C minus A. चलिए चौदह नंबर सवाल में आ जाइए आप लोग। चौदह बहुत मज़ेदार क्वेश्चन है, बार बार आ चुका है और इम्पोर्टेंट है। ए बी सी समांतर श्रेणी में है, तो ए बी सी जब समांतर श्रेणी में है इसका मतलब दूसरा नंबर माइनस पहला नंबर यानी बी माइनस ए किसके इक्वल होगा, सी माइनस बी इसके इक्वल होगा। चलो भाई इसको समीकरण एक मान लो। अब इस डिटर्मिनेंट का झंझट फरियाना है कि क्या होगा इसका वैल्यू, तो चलिए दिख, दिखाते हैं भाई। X plus one, x plus two, x plus A, x plus two, x plus three, x plus B, x plus three, x plus four, x plus C. तो अब क्या करना है, इस डिटर्मिनेंट का वैल्यू what क्या होगा इसका मान। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे चौदह नंबर सवाल का जवाब देने के लिए अभी मैं <clears throat> are three में से are to को घटा दूंगा और are to में से आर वन को घटा दूंगा। चलिए तो मैं दो काम करके अभी दिखाऊंगा। देखो आर थ्री में से are to को घटा दूंगा एंड एंड are to में से आर वन को घटा दूंगा। कहिएगा सर क्या फायदा मिलेगा, देखिए फायदा मिलेगा से अभी आपको पता चल जाएगा। जब आर थ्री में से देखो, जब ये आर थ्री है, ये वाला आपका आर थ्री है, ठीक है, यहां से यहां तक ये तीसरा पंक्ति आर थ्री, ठीक है, थर्ड रो, थर्ड रो। जब इसमें से सेकंड रो को घटाओगे तो एक्स एक्स कटेगा, तीन में से दो घट के एक, एक्स एक्स कटेगा, चार में से तीन घट के एक, एक्स एक्स कटेगा, सी माइनस बी बचेगा, राइट। चलो और जब are to में से आर वन को घटाओगे तो यहाँ भी एक्स एक्स कटेगा, दो में से घट के एक, यहाँ भी एक्स एक्स कटेगा, तीन में से दो घट के एक, यहाँ भी एक्स एक्स कटेगा, बी माइनस ए। तो हमारे पास कैसा डिटर्मिनेंट आएगा प्यारे बच्चों, हमारे पास ऐसा डिटर्मिनेंट आएगा, ठीक है।
X plus one, x plus two, x plus a first row में रहेगा और आपको बताया वन आएगा, यहाँ वन आएगा और यहाँ पे b minus ए आएगा एंड यहाँ पे वन आएगा, यहाँ पे वन आएगा और यहाँ पे c minus B आएगा। ठीक प्यारे बच्चों, चलो अब अब यहाँ पे b minus ए और c minus B तो दोनों बराबर है, तो जहाँ b minus ए है वहाँ तो हम c minus B भी लिख सकते हैं, तो इसको हम अब c minus B लिख देते हैं। इसको क्या करते हैं, c minus B लिख देते हैं। अब देखो अब देखो are to और आर थ्री सेम है, one one C minus B, one one C minus B, तो वैल्यू जीरो, क्योंकि दो गो रो बराबर हो गया। जब आपका दो गो रो बराबर हो गया तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू जीरो, तो चौदह का आंसर भी प्यारे बच्चों क्या हुआ, चौदह का आंसर भी हुआ जीरो। चलिए पंद्रह नंबर सवाल एकदम वही है, ग्यारह नंबर सवाल, इसमें वन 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 है तो आपका यहाँ भी वन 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 है, उसमें ए बी सी है, इसमें एक्स वाई जेड है, उसमें A square B square C square है, इसमें X square Y square Z square है। तो बस घबराएं नहीं। <laughs> उसका आंसर था A minus B, B minus C, C minus A, तो इसका आंसर हो जाएगा X minus Y into Y minus Z into Z minus X. चलिए तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सवाल नंबर सोलह देखेंगे आप लोग, x plus one, x plus two, x plus three, x plus two, x plus three, x plus four, x plus three, x plus four, x plus five, इस डिटर्मिनेंट का मान क्या होगा। चलिए दिमाग लगा करके निकालेंगे तो आसानी से निकल जाएगा। आप लोगों को क्या करना है, are to में से प्यारे बच्चों आर वन को घटा देना है एंड क्या करना है, आर थ्री में से आर थ्री में से आपको are to को घटा देना है, आर थ्री में से are to को घटा देना है। कहिएगा सर क्या फायदा मिलेगा, देख लीजिए सामने सामने। पहले तो आर वन चुपचाप लिख दो, x plus one, x plus two, x plus three, right. अब जब x plus two में x plus one घटाओगे तो x कटेगा, दो में से एक घटेगा एक बचेगा। उसी तरह से x x कटेगा, तीन में से दो घट के एक बचेगा, x x कटेगा, चार में से तीन घट के एक बचेगा। उसी तरह से जब आर थ्री में are to घटाओगे तो x x कटेगा, तीन में से दो घट के एक आएगा, यहाँ चार में से तीन घट के एक आएगा, पाँच में से चार घट के एक आएगा। अब तो are to का सदस्य और आर थ्री का सदस्य सेम टू सेम है, तो डिटर्मिनेंट का वैल्यू जीरो, तो सोलह का आंसर जीरो। तो दिमाग से निकालोगे भैया तो तुरंत निकलेगा, न तो गुना भाग करते रह जाओगे। जीरो हो गया सोलह। चलो सत्रह में आ जाओ बाबू, सत्रह में तो इसी जगह देख लो, दो में माइनस एक से गुना करोगे तो क्या होगा, माइनस में दो, चलो बीच में माइनस का चिन्ह आता है, फिर माइनस पाँच चौक माइनस में बीस आता है प्यारे बच्चों। अब क्या करोगे, माइनस में दो लिख लो और माइनस माइनस प्लस बीस हो जाता है, बीस में से दो घटेगा तो आपका अठारह, यही आंसर हो गया सत्रह में। एंड देखना है अब अठारह, अब देखना है किसको, अठारह देखना है प्यारे बच्चों। चलो अठारह दिखलाते हैं। अठारह में एक्स में एक्स से गुना होगा तो एक्स स्क्वायर माइनस का चिन्ह आएगा, फिर गुना होगा एक्स माइनस वन में एक्स प्लस वन से। पहले इसको गुना करते हैं प्यारे बच्चों, फिर माइनस देके इसको गुना करते हैं। दो बाई दो के डिटर्मिनेंट के लिए ऐसा ही रूल है। एक्स स्क्वायर लिखिए minus a minus b into a plus b, formula होता है a square minus b square. चलो अब क्या करना है, एक्स स्क्वायर माइनस इस ब्रैकेट में जाएगा तो माइनस एक्स स्क्वायर होगा, आइए माइनस माइनस मिलके प्लस एक का स्क्वायर एक, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कटेगा, वन आपका सही जवाब हो जाएगा, वन आपका अठारह का सही जवाब हो जाएगा। तो अठारह का आंसर में कितना लिख दूँ बाबू, अठारह का आंसर हो गया तो हर सके वन। चलो अब उन्नीस नंबर सवाल बहुत इंपॉर्टेंट, कितना बार आ चुका है, तो चलिए मजा से देखिए भाई सवाल नंबर उन्नीस का सोल्यूशन। चलो उन्नीस में कह रहा है कि सात और दो समीकरण इसका आ, क्या है, दो मूल हो तो तीसरा मूल क्या होगा। तो चलिए पहले इस डिटर्मिनेंट को सोल्व करते हैं, आर वन से विस्तार करते हैं, आर वन से विस्तार करते हैं। तो एक्स लिखेंगे पहले हम लोग, एक्स लिखेंगे तो फर्स्ट रो को छोड़ेंगे, फर्स्ट कॉलम को छोड़ेंगे, तिरछा गुना करेंगे, एक्स गुना एक्स तो एक्स स्क्वायर माइनस छः दूना कितना तो बारह, फिर माइनस का चिन्ह आएगा, तीन लिखाएगा और तीन लिखाएगा तो फर्स्ट रो सेकंड कॉलम बंद, यहाँ पे दो एक्स लिखाएगा एंड माइनस सात दूनी कितना लिखाएगा चौदह, प्लस में सात लिखाएगा, प्लस में कितना लिखाएगा बुआ सात, फर्स्ट रो थर्ड कॉलम बंद, छः दूना का बारह माइनस सात में एक्स गुना हुआ सात एक्स बराबर कितना जीरो दिया गया है, जीरो दिया गया है, देख लो यहाँ पे जीरो दिया गया है, बराबर के बाद जीरो, इसलिए बराबर के बाद हमने जीरो लिखा है। अब इसको सॉल्व कर दीजिए, एक्स में एक्स स्क्वायर से गुना होगा बुआ तो एक्स के पावर तीन माइनस बारह में एक्स से गुना होगा तो बारह एक्स एंड तीन दूना कितना होगा तो माइनस में छः एक्स माइनस माइनस प्लस चौदह तिहाई कितना बयालीस, चलिए चौदह तिहाई बयालीस एंड यहाँ पे बारह सते कितना चौरासी, बारह सते चौरासी एंड सात सते कितना उनचास एक्स इक्वल टू जीरो। अब एक्स क्यूब वाला तो अकेला है, सिंगल पद है, तो ये एक्स क्यूब अकेला रह गया एंड एक्स वाला कौन कौन है बारह छः अठारह और उनचास, अठारह और उनचास मिल करके आपका कितना हो जाएगा सड़सठ।
सड़सठ हो जाएगा, ठीक है। बारह छः अठारह और उनचास जोड़ लो, अठारह और उनचास, नौ आठ सत्रह के साथ हासिल एक, चार एक पाँच एक छः, ठीक है, सड़सठ एक्स। एंड इधर चौरासी बच रहा है, इधर बयालीस बच रहा है, तो चौरासी और बयालीस को जोड़ दीजिएगा तो ये चार दो आपका छः आ रहा है, आठ चार बारह, एक सौ छब्बीस इक्वल टू जीरो। अब यह एक त्रिघात समीकरण है तो इसके तीन गो आंसर होंगे, ये तो आपको पता है। तो इसमें से दो गो आंसर तो दे रखा है किताब, एक आंसर दे रखा है सात, एक दो, अब तीसरा के लिए चार ऑप्शन दिया है। तो अब क्या करिए, आप ये चारों ऑप्शन को डाल डालकर इसमें देखिए, जिससे जीरो पुर जाएगा वही आंसर। तो भाई हम ए को टिक मारते हैं क्योंकि हम पहले से चेक करके बैठे हुए हैं, आप लोग चेक कर लीजिएगा। इसमें ना एक्स के जगह एक्स के जगह माइनस नौ डालिएगा ना तो आपको जीरो आएगा, बाकी किसी भी ऑप्शन से जीरो नहीं आएगा। तो उन्नीस का जो आंसर होगा, उन्नीस का जो आंसर होगा वह है माइनस नौ, जो ऑप्शन ए में मिल रहा है। एंड लास्ट क्वेश्चन है आज की इस वीडियो के लिए, किसी सारणिक जिसकी कोई दो पंक्तियां या स्तंभ समान हो तब उसका मान कितना होगा। यानी कह रहा है कि कोई ऐसा डिटर्मिनेंट हो जिसका दो गो पंक्ति बराबर हो, यानी A A A A A A and यहाँ पर लिख दो बी सी डी। तो ऐसा कोई डिटर्मिनेंट होगा तो उसका वैल्यू जीरो, because इसमें R one and R two दोनों बराबर है। या अगर कॉलम भी दो सेम हो जाए, मान लो सात छः पाँच सात छः पाँच तीन दस छः, तो यहाँ पे कॉलम एक और कॉलम दो सेम है तो इसका भी वैल्यू जीरो होता है, तो इसका भी आंसर हुआ जीरो प्यारे बच्चों, ठीक है। तो आंसर हुआ जीरो। तो उम्मीद है कि आज का ये बीस प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। अगर आप इन बीस प्रश्नों की अच्छी तैयारी करके एग्जाम देने जाओगे तो दो हज़ार चौबीस का एक भी डिटर्मिनेंट वाला Objective नहीं छूटेगा, प्लस सब्जेक्टिव में भी मदद मिलेगा। तो इसी तरह का इंपॉर्टेंट वीडियो मैं बनाता रहता हूं और अपने चैनल पर लाता रहता हूं, तो आप हमारे चैनल को निश्चित रूप से सब्सक्राइब करें अगर मैथ में आप हंड्रेड स्कोर करना चाहते हैं। यही टारगेट से मैं अपना चैनल चला रहा हूं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं एक बहुत अच्छा सा वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।